आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन है well developed archegonium with neck consisting of 4 to 6 rows and neck can neck canal cells characterizes. यहाँ पर हमें चार ऑप्शंस दिए हैं। फर्स्ट है gymnosperm and flowering plant, second है टेरिडोफाइट्स एंड जिम्नोस्पर्म, थर्ड है gymnosperms only and fourth one is bryophytes and pteridophytes. हमें बताना है कि वेल डेवलप्ड आर्को archegonium जो कि जिसके साथ हो विथ नेक, जिसमें फोर टू सिक्स रोज हो और नेक कैनल सेल प्रेजेंट हो, ये किस उसकी कैरेक्टरिस्टिक है जिम्नोस्पर्म या फ्लावरिंग प्लांट्स की। ये जो भी ऑप्शंस दिए हैं इन सब में से इसका करेक्ट आंसर क्या है। तो इसके करेक्ट आंसर को समझने से पहले हमें ये थोड़ा सा कुछ basic की पॉइंट्स होते हैं जो पता होना चाहिए। सबसे पहले हम बात करते हैं टेरिडोफाइट्स की। तो टेरिडोफाइट्स क्या होते हैं? टेरिडोफाइट्स को बेसिकली अगर देखा जाए तो कहा जाता है terrestrial vascular tissue containing plant. Terrestrial vascular tissue containing plants. Okay, अब अगर हम बात करते हैं ब्रायोफाइट्स की, तो मोस्टली ब्रायोफाइट्स के अंदर क्या होता है, they have thallus like body. Mostly they have thallus like body. इसके अलावा अगर हम एक और कैरेक्टरिस्टिक की बात करें ब्रायोफाइट की, तो वो ये है कि ब्रायोफाइट जो होते हैं वो अल्टरेशन ऑफ जनरेशन शो करते हैं between two phases. They show alteration of generation between two phases. अब वो दो फेसेस कौन सी होती है जिसके बीच में ये अल्टरेशन ऑफ जनरेशन शो करते हैं? तो पहली फेस होती है इनकी gametophytic phase and second phase होती है स्पोरोफाइटिक। अब ये जो दो फेस होती है इसके अंदर भी कुछ एक बहुत इंटरेस्टिंग बात है। वो बात ये है कि ये जो गैमेटोफाइटिक फेस होती है, ये गैमेटोफाइटिक फेस डोमिनेट होती है in bryophytes, dominate in bryophytes. जबकि अगर हम बात करें स्पोरोफाइटिक फेस की, तो ये फेस डोमिनेट होती है इन टेरिडोफाइट्स। ओके, ये हो गया थोड़ा सा इन फेसेस के बारे में कुछ इनका इंट्रोडक्शन। नाउ अगर हम आगे चलें और बात करें हमारे क्वेश्चन की तरफ, तो हमारे क्वेश्चन में पूछा है कि वेल डेवलप्ड archegonium होना चाहिए। तो हमें पता होना चाहिए कि ये archegonium होता क्या है। तो ये archegonium क्या होता है, ये एक फीमेल ऑर्गन होता है। ओके, फीमेल ऑर्गन होती है, ठीक है, ऑफ नेक हम बोल सकते हैं। और सबसे पहले ये जो archegonium ऑब्जर्व हुआ था या फिर अपीयर हुआ था, सबसे पहले ये फर्स्ट टाइम अपीयर हुआ था इन ब्रायोफाइट्स। सबसे पहले archegonium किसमें अपीयर हुआ था? ब्रायोफाइट्स में। ओके, और जो ये ब्रायोफाइट्स में फर्स्ट टाइम अपीयर हुआ तब इसका कैसा शेप था? फ्लास्क शेप। ये जो नेक थी ये किस शेप की थी? फ्लास्क शेप की थी। इसका अगर हम बात करें तो इसका जो बेस था वो थोड़ा सा स्वॉलन टाइप का था। ओके, एंड इसकी जो अपर नेक थी वो इलोंगेटेड थी। अपर नेक कैसी थी? इलोंगेटेड थी। ओके, इलोंगेटेड के साथ साथ इसकी जो अपर नेक थी वहाँ पे four to six rows of क्या दिखा था हमें? फोर टू सिक्स रोज दिखी थी एंड नेक कैनल सेल्स भी इसके अंदर प्रेजेंट थे, नेक कैनल सेल्स। तो इससे हमें ये पता चल गया कि हमारे जो ऑप्शन है उसमें जो ब्रायोफाइट्स वाला ऑप्शन है वो तो इसके अंदर आना ही आना है। इसके अलावा इसमें एक और बात है, हमने अभी बात करी ब्रायोफाइट्स की, बट अगर हम, हम बात करते हैं टेरिडोफाइट्स की, तो टेरिडोफाइट्स में भी archegonium ऑब्जर्व हुआ या फिर अपीयर हुआ। ये कब अपीयर हुआ? ये अपीयर तो हुआ बट सबसे पहले हुआ है ब्रायोफाइट्स में, देन उसके बाद टेरिडोफाइट में archegonium अपीयर हुआ। बट इसमें एक डिफरेंस है, वो ये डिफरेंस है कि archegonium जो ब्रायोफाइट्स में अपीयर हुआ था तो वहाँ पे फोर टू सिक्स रोज थे। ओके, बट अगर ये टेरिडोफाइट में अपीयर हुआ है तो इसमें ओनली फोर रोज ही ऑब्जर्व किए गए। ओके, फोर रोज थी और उसके साथ साथ फोर नेक कैनल सेल्स थे। तो इसका करेक्ट आंसर जो हमारा क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर होना चाहिए डी वाला, जो कि है bryophytes and pteridophytes, because bryophytes में सबसे पहले अपीयर हुआ बट उसके बाद टेरिडोफाइट में भी अपीयर हुआ। तो इसका आंसर है correct D, that is bryophytes and pteridophytes.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।